कि हलो एवरिबडी आज की इस वीडियो में जिसक्स करने जा रहूं इंपोर्टेंट फॉर्मुले क्लासिकल मेकनिक से और जो यह फॉर्मुले में जिसक्स करूंगा सबी कमकी संस के लिए कापी युद्फुले चाहें होंगे एक नेक बार जाएस के फिर्ट के स्वेंग्स हो है और जो एक्जाम रिखते हैं वेलिए सिलस्टी वेस्ट बेंगी मुझे इस उम्मिद हैं सबसे पहले मैं इस वीडियो में डिश्क्स कि या हैं यह में होता है कर दोता है सोर्स आफ उबस्टार और सोर्स अगर ऑप्जरबर की तरफ को अप्रोच करता है एक वाप्जरव से तो फ्रीकेंशी की खीज होती है तो अगर मिउनाट यह है किसी सोर्से जो जनरेट हो रहा है तो उसको जो एक्स्रीकेंशी में अब्जाब होगी वह इसका एक्सप्रेसर होता है भी उसका चाहित हो और यहां पर चर्म होती है वर्प्रस-small-v upon-c upon-1-v upon-c यहां पर वी है स्मॉली स्पीट ऑप सोट इस फॉर्मुले को आद रखी स्पेट कुछ कुछ कर सके लें प्लस लगा ना है तो जैसे हमें प्लस साइब आप यह सूच नहीं के एक अप देना है तो अगर किसी particular moment के ऊपर अगर ये वी हमें positive लेना है तो अगर observer source की तरफ को जा रहा है तो हमें positive लेना है और अगर ये observer दूर जा रहा है source से तब यहां पर minus लेना है उसी तरीका से speed of source जब हम हैं पर लें capital V की value तो उसको ध्यान रखें कि अगर ये pass की तरफ एप्रोच कर र रखें और अगर दूर जाता है तो यह पर plus sign रखें तो इस चीज को always ध्यान रखें इस पर जो बेंगर करके always रखें तो यहां से questions आ जाता है कई बार completions में का expression स्याद रखें कि के अंदर में जो अपरेंट frequency म्यू है वह होती है म्यूनोग जो एक्ट्रीकर्सी होती है और जारूग 1 plus small v upon c upon 1 minus small v upon c जहां पर भी जो होती है रिले की velocity होती है observer और सोर्स के बीच की सी velocity अप्लाइट होती है यह जो है वह एक्ट्रीकर्सी होती है इसमें भी याद रखें कि हमें कहां plus sign लगाना है कहां minus sign लगाना है उसका भी ध्यान रखें कि अगर हमारा पास पास तोनों आते हैं तो हमें sign इस तरीका से लेना चाहिए कि जो frequency है वह बढ़ती नजर आए और अगर दूर जाते हैं दोनों observer और सोर्स एक दूसरे से तो इस तरीका से sign लेके चलते हैं कि जो frequency हो तो इस दोनों एक्सपेस्टों को याद रखें लोगी टूबर एक्सपेस्ट का एक्सपेस्ट से याद होती है और मू जो अपिरेंट फ्रिक्वेंसी वी वेलोस की होती है दोनों के बीच की लेक्ट वेलोस की जो observer और सोर्स के बीच की होती है तो यह तो तीनों जो फर्बले वह आलवेज रखें फोर्थ पर मैंने कुछ फर्बले रिवाइज कराएं एल बराबर लॉंट अट की किसी की नहिंत है जो दोनों के बीच जो हमारा अब ऑजर्बर इस वेलोस की से चलता है लेंथ के डिसके नहीं अगर अगर ऑजर्बर वेलोस की वीच इसक्वाइब यह टाइम है जब डेस्क रेम प्रेफरेंस में किसी बहुत का और टी जो इन दोनों के बीच की रेक्व वैलोस की है अगर तो फोटो ने दूशे के रेस्पेक्ट ली आप उसे जाते तब भी वैलोस की सी रहती है की सिसीरे और यह जब भी सी के अंद़ वी ताव और जब भी और सी सी में से वी घठाते हैं तब भी उसमी आता है है तो सब ओर बीजन रखें साथ-साथ यह भी याद रखें। कि अदियाद रखने हो हृता है। यह ब्रहysł बिदै। की रेखने हृता है। खोटिज सबुस्द Northeasterman की सिक्टी स्वाइब रहें। साथ-साथ यह भी सबुद के चार्ज एंवेरियंट रहता है कि स्क्वार और साथ साथ यह भी याद रखें कि आभी जो है जो है निकिस्टिक रहता है जिसकी स्टीजाब कि जैसे तो यह सब दोनलों के बीच में पूछ लिया जाता है और यह वी आप रखें के परावर जो होता है यो इंपी को एंडी अगते दे तो याद रखें लेख टिक अनर्जी जो ती है हमारी एम माइनस एमनॉट और ब्रैकेट में क्लोज करें सी स्कॉया एम टी मैंनॉट एक्सप्रेशन स्याद रखें लोड़े टांस्पार्मेशन में बिचार्ट एक्सेज जो लोड़े टांस्पार्मेशन ने तो यह सीदा सीदा कॉश्चन साथ है करनकिसंस की दुनिया में इसको व्याद रखें कि अगर कोई कोई इवेंट है उसके फ्रेम प्रेफरेंस में पता चल जाते हैं दूसरे में हमें उन्हें कोर्लेट करना है तो उसके लिए हमें अगर किसी व्याद फ्रेम प्रेफरेंस में हो रही है तो सोर्स इवेंट नहीं पर है और जो काम्नेट वो आपजर्ब करता है और जो एकसे हमोसर होती है तो इसका गांसपर्मिस्ट में इस सुथा है कि यह सकोरे सब्सक् sixवाम से वियाद होता है धिताल पनॉस्ट्र Ой यह विया रखें होईें होफ और एक्सीज के यौर्प सब्सक्रोफ । Councillor जो- सट्वर्ड सब्सक्रोफ तो- प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् एनेर्जी को रिप्लाइब करता है तो यह सब्सक्राइब करता है और चाहिए तो इसे दो चाहिए और सेंचर मास के बीच का इएच को होता है तो उसको भी याद रखें यह सब्सक्राइब काई यह तो सब्सक्राइब कर दो और आटो जो आउके रेटाई होती है और यह हमारा डाइमिटर के अलों होता है इस पेर का मुंट आप इनर्स यहां 2x5mr² होता है अलों दाइमिटर और टेंजेंशल के रेस्पर्ट में एक्ट कर देते हैं तो 7x5mr² होता है अगर बोड़ी एक्प्रेम के ऊपर हाइट से नीचे की तरफ आती है एस के स्काइश चलती है तो उसमें वेलोस्की का फ़र्वला हमें एरजी के जर्डेशन से लगाते हैं एक्प्रेशन का फर्मुला आता है जी साइन थीटा पॉन प्लस के स्काइर पॉन आर स्काइर जीच एक्प्रेशन का फर्मुला आता है जी साइन थीटा पॉन प्लस के स्काइर पॉन आर स्काइर जी एक्सेशन रूट टूग्रेव की थीचा एंगिलेशन के एक्प्रेशन और एगर चाहिए तो यहां पर हम इस एक्सपरेशन से कर सकते हैं पॉन्ट 9 में मैंने जिसकस किया है कि अगर कोई न्यूक्लियस है जिसके अंदर जैंक को टोने तो पूरा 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 क्रास्पर्म दिखा सकते हैं तो वन अपउन फूरा पैप्सर नोग जैगे निकुट 2 अपन आड़नोग जो है वो प्रिकेंशन इनजी होगी और एक काईट केंशन अड़ी होगी अलफा पार्ट पीके आड़नोग जो हो श्क्रोड़ के स्क्राइब तो इसको भी आद रखें वाई बिरावर 3 के 1-स की सिगमा होता है यहां पर यांग मौगणस के भल्क मोगलस और यह सिगमपोई जल देसों कहलाती है वाइ बराबर नपरस स्क्वार इस में भी याद रखें कि जी रो होती है थैके सार्कित एकी वैल्य वन होती है परावुला केस में और एकी वैल्य लेस दैन उती है इंदा सब्स्क्राइब जो होगी थे हाइब बोला के के लिए तो यायद रखें तो यह भी प्रोल्स इसका पूछे जाते हैंULUP का पूछ जाता nutr इस एक फ्रीम आप रेफ्रेंस एंगल 5 रोकेट कर जाता है तो इसके लिए जो प्रांसपर्मेशन वैल्यू होती है वह थी है उस फाइज माइनस साइन फाइज जीरो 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 बन जाग एक एक्सिस के रेसपर्ट रोकेशन हो रहा है एंगल 5 का यह भी याद रखें अगर मॉट T की वैल्यू वन है तो प्रॉपर रोकेशन और T अगर हमारा माइनस वन निकलता है इसका काट चर्में तो इंप्रॉपर रोकेशन कहलाता है यूनिफर्व एक्टेवर प्रॉपर प्रॉपर में मोमेंट ऑपनर से याद रखें आई जैब जैड की वैल्यू होती है 1 बाई 3 एम ए स्कॉर प्रस बी स्कॉर प्रस बी स्कॉर उसी तरीका से बाकी की लिख सकते हैं इसके जो रूट आइगन वैल्यू के निटल काते हैं वह होती है 1 बाई 6 अबे स्कॉर और 11 बाई 12 अबे स्कॉर और 11 बाई 12 अबे स्कॉर यह भी पूश्लिए जाते हैं 25 पर मैंने दिसक्स किया है lawrence transformation उसकी फॉर्मूली चाने भणी रखें और एके ज़स व्यस्पारबर लाई ज़स चाहिए स्कॉर उब्याट रखे और यज़स व्यस्पार गार्सटर्व करता है जो प्जरबर बैठा है विज़स के लिचे से उन से पीछमें एगले से हैं Ux-Ux-V upon 1-V UxYc² होता है Uy-Uy-Uy under 1-V2 by c2 1-V upon c2 Ux होती है और Uz-Uz under 1-V2 by c2 upon 1-V upon c2 Ux होती है जहां पर Ux, Uy, Uz जो है वह virus की कॉद्रेटें event के इंटाफ्रिम और S-Uz में जो जिसमें observer और उबजर्ब कर रहा है उसमें UX जैस और UI जैस और user जैस वेरोस की जा रहे हैं तो यह भी याद रखें साथ साथ कुछ और जो important चीज़ें हैं वो मैं आगे discuss करता रहूंगा तो मुझे अव्मीद है कि रिविजन की जो सरंखला मेंने सुर्प की हुई है यह निशित तोर से आपको benefit देगी और आपको यह भी guideline देगी किस तरीका से हमें फ़रूल के रिवेंबर रखने हैं तो इन लगाता फ़रूलों को revise करते रहें और कमकी कर्स से मेरी सलाई है कि जो रिवीजन है थोड़ा स्पीक से करें और ज्यादा से ज्यादा फ़रूलों को revise कर लें पीछे के जो पेपर से उनको solve करते रहें तो यह सब जो आपको benefit देंगे कमकी संस जब आप exam लिखेंगे तो इस वीडियो में इतना ही साथ-साथ यह भी कहना चाहूँगा कि इस सभी यह बस्क्रिसेज जैं